हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग Introductory It के यूजेस के बारे में जानेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। Introductory It का प्रयोग समय, दिन, महीना, साल, मौसम, तिथि इत्यादि बताने के लिए किया जाता है। कैसे किया जाता है, आइए हम लोग कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। चार बजा है तो यहाँ पर लिखेंगे it is four o'clock. It is four o'clock. साढ़े आठ बजा है तो साढ़े के लिए लिखेंगे half past. It is half past eight. It is half past eight. सवा आठ बजा है, सवा के लिए लिखेंगे अ क्वार्टर पास्ट, तो यहां पर लिखेंगे it is a quarter past eight. It is a quarter past eight. दोस्तों बजकर रहने से या ज़्यादा रहने से पास्ट यूज करते हैं और बाकी रहने से टू यूज करते हैं। जैसे पौने आठ बजा है यानी कि पंद्रह मिनट बाकी है, तो यहाँ पर लिखेंगे it is a quarter to eight. यहाँ पर बाकी है, कम है, इसलिए टू यूज करेंगे। It is a quarter to eight. चार बजने में तीन मिनट बाकी है, तो यहाँ पर भी है बाकी है, तो यहाँ पर टू यूज करेंगे और पहले मिनट लिखेंगे। तीन मिनट बाकी है तो यहाँ पर लिखेंगे it is three minutes to four. It is three minutes to four. English में मिनट पढ़ेंगे। चार बजकर सात मिनट हुआ है, बजकर है यानी कि ज़्यादा है, तो यहाँ पर पास्ट यूज करेंगे और पहले मिनट लिखेंगे। It is seven minutes past four.
It is seven minutes past four, पाँच बजने में पाँच मिनट बाकी है। तो यह ऐसा अंक है जो पाँच से पूरी तरह से भाग लग जाता है, तो इसमें आप मिनट नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा। यहाँ पर आप लिख सकते हैं it is five to five, it is five to five. जैसे यहाँ पर है दस बजकर दस मिनट हुआ है, तो दस में पाँच से आसानी से भाग लग जाता है, तो यहाँ पर आप मिनट्स नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा। इट इज़ टेन, बजकर रहने से पास्ट यूज करेंगे, past ten. It is ten past ten, दस बजकर दस मिनट हुआ है। और मान लीजिए बारह मिनट रहता तो फिर मिनट्स लिखते, it is twelve minutes past ten. हालांकि आप मिनट्स यूज कर भी सकते हैं, लेकिन जनरली यूज नहीं किया जाता है यदि पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस इस तरह से मिनट में हो तब। यहाँ पर है अभी सुबह है, तो यहाँ पर भी इट यूज करेंगे, इट इज़ मॉर्निंग। और दोस्तों मॉर्निंग टाइम नहीं लिखेंगे, सुबह का समय है तो भी लिखेंगे इट इज़ मॉर्निंग। और यहाँ पर है अभी, तो यहाँ पर नाउ लिख देंगे, इट इज़ मॉर्निंग नाउ। सोमवार था, यहाँ पर है था, वोज यूज करेंगे, it was Monday, it was Monday. सन उन्नीस सौ सैंतालीस था, it was 1947, it was 1947। दोपहर का समय था, इट वॉज नून, या फिर आप मिड डे भी लिख सकते हैं, इट वॉज मिड डे। समय के लिए और कुछ नहीं लिखना है। गर्मी का मौसम था, it was summer, summer season भी आप लिख सकते हैं, इट वॉज समर सीजन। आज बहुत गर्मी है, तो यहाँ पर लिखेंगे it is very hot today, it is very hot today. वर्षा हो रही है, तो यहाँ पर लिखेंगे it is raining, it is raining. मेघ गरज रहे हैं, इट इज थंडरिंग, It is thundering. चांदनी रात है। It is moonlit night. It is moonlit night. Kashmir में बहुत ठंड है। It is very cold in Kashmir. It is very cold in Kashmir. सुबह का समय था, था है तो वोज यूज करेंगे। It was morning. It was morning. आज रविवार है। टुडे इज संडे आप लिख सकते हैं बोलचाल की भाषा में, लेकिन आप स्टैंडर्ड तरीके से इट से लिख सकते हैं। It is Sunday today. It is Sunday today. और आप लोग के लिए एक क्वेश्चन है, आठ बजकर आठ मिनट हुआ है, तो आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आई होप फ्रेंड्स आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को ज़रूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.